Hello everyone, welcome to Objective Adda. Objective Adda के नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज हम आपके लिए डिस्कस करने वाले हैं एक और नई वैकेंसी के बारे में जो 2022 की बहुत ही शानदार वैकेंसी है। तो जितने भी स्टूडेंट इसके अंदर क्वालिफाई अगर आप कर रहे हो तो इसमें एक बार ज़रूर अप्लाई करना, बहुत ही अच्छा मौका है आपके पास में। इस वीडियो में हम आपके लिए सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, आपको फॉर्म अप्लाई कैसे करना है, जो जो भी उनकी डिमांड मांगी गई है वो सब कुछ एक बार आप जरूर फॉर्म अप्लाई करने से पहले समझ लेना, ताकि आपके बाद में जाके प्रॉब्लम नहीं होती है। वरना ज़्यादातर स्टूडेंट के क्या होता है, बाद में फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। तो आप वो सब गलतियां मत करना। जैसे कुछ स्टूडेंट के लिए फीस एकदम भी जीरो ही रहने वाली है, कुछ स्टूडेंट के डेढ़ सौ रुपये फीस लगने वाली है, तो ये भी जरूर देखना कि किसके पैसे लगेंगे किसके नहीं लगेंगे। तो अब चलो जल्दी देख लेते हैं कि वैकेंसी के अंदर क्या क्या दिया गया है। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, और इसी के साथ में ही अगर आप खुद भी ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन देखना चाहते हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब चलो देख लेते हैं कि वैकेंसी के अंदर क्या क्या डिटेल है। अब अगर मैं वैकेंसी की बात करूं तो आप यहां पे सबसे पहले देख सकते हो एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन चार दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन आया हुआ है, और आपके डेट तीन दो हज़ार दो तीन फरवरी 2022 को ये नोटिफिकेशन आ गया था। किसके अंदर है तो ये आपके NMDC लिमिटेड के अंदर है। बहुत ही अच्छी वैकेंसी रहती है, बहुत ही आराम का काम रहता है, आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना पड़ता है इसके अंदर। अब आप ये देख सकते हो जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो एक एक करके हम समझ लेते हैं आपके जो भी, और ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है तो इसको मैंने आपको ऑलरेडी पहले बता दिया था, अगर आपको देखना होता है तो आप टेलीग्राम पर देख सकते हो। अब सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है यहाँ पर। तो आपसे जैसे फील्ड अटेंडेंट के पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, फोर्टी थ्री वैकेंसी है। मिडिल क्लास, जैसे अगर आपने आठवीं पास कर रखी है या फिर आपने आईटीआई कर रखी है तो यहाँ पे जरूर ध्यान रखना, यहाँ पे और लिखा हुआ है तो दोनों होना जरूरी नहीं है, दोनों में से कुछ भी एक है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगला है मेंटेनेंस असिस्टेंट के लिए पोस्ट है, उसके अंदर आपके नाइन्टी पोस्ट है, यानी कुल मिला के नब्बे पोस्ट मांगी गई है। आईटीआई मांगी गई है, अगर आपके वेल्डिंग में हो, फिटर के अंदर हो, मैकेनिस्ट के अंदर हो, मोटर मैकेनिक के अंदर, डीजल मैकेनिक और ऑटो इलेक्ट्रीशियन, अगर इनमें किसी में भी कर रखी है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। मेंटेनेंस असिस्टेंट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो टोटल पैंतीस पोस्ट रहने वाली है, जिसमें आपसे इलेक्ट्रिकल ट्रेड के अंदर आईटीआई मांगी गई है। एमसीयू ग्रेड थर्ड के अंदर आप अप्लाई करते हो, चार पोस्ट है, बाकी यहाँ पर भी तीन साल का डिप्लोमा मांगा गया आपसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंदर। और आगे जो कुछ और भी पोस्ट है, जो नंबर ऑफ टोटल जो पोस्ट है यहाँ पर आठ पोस्ट दी हुई है, उसके आगे जो एमसीओ की पोस्ट है उसके अंदर अपन ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। HEM mechanic grade third की जो पोस्ट है उसके अंदर भी तीन साल का डिप्लोमा होनी चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंदर। और जो इलेक्ट्रिकल ग्रेड थर्ड की अगर आप बात करो, इसमें भी आपको मैकेनिकल के अंदर ही वापस इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंदर डिप्लोमा मांगा गया है इसके अंदर। और ब्लास्टर के अंदर भी आपसे जो मैट्रिक अगर आपने पास कर रखी हो या फिर आईटीआई विथ ब्लास्टर हो रखी हो, माइनिंग मेट सर्टिफिकेट कर रखा हो आपने और फर्स्ट एड सर्टिफिकेट ये है तो भी आप इसके लिए अप्लाई जरूर कर सकते हो। अगला जो अपना है क्यूसीए ग्रेड थर्ड के लिए ग्रेजुएट इन बीएससी चाहिए होगी आपको, केमिस्ट्री या फिर जियोलॉजी, दोनों में से किसी में भी कर रखी है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर कितनी है, नौ पोस्ट है।
अब जो चलो देख लेते हैं, कुछ यहाँ पर इन्होंने दिखाया है जो रिजर्वेशन है, ये आप आराम से देख सकते हो, इसमें कुछ भी बताने लायक नहीं है, ऐसा आप डायरेक्ट ही समझ सकते हो। जैसे कि यहाँ पे जो टोटल फील्ड अटेंडेंट की पोस्ट है तैंतालीस पोस्ट है, उनमें से सात एससी के लिए रिजर्वेशन है, एसटी के लिए तीन है, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए ग्यारह पोस्ट रिजर्वेशन रहेगी, ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच और यूआर के लिए सत्रह पोस्ट की रिजर्वेशन रहने वाली है। ऐसे आप बाकी जितनी भी पोस्ट दी हुई है सभी के लिए आप रिजर्वेशन ये देख सकते हो। अब आगे अपन जो बात करें आपके लिए जो इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो आपके लिए यहाँ पर आप इसको पे स्केल को समझने वाले हो, जैसे कि आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है। जब आपका सिलेक्शन हो जाता है उसके बाद में फर्स्ट बारह महीने के लिए आपको अठारह हज़ार पर मंथ मिलेंगे, उसके नेक्स्ट छः महीने के लिए अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ मिलेंगे। उसके बाद में आपको रेगुलर कर दिया जाता है जो आपको अठारह हज़ार सौ से तीन परसेंट आगे आपको बढ़ के मिलता है, तो कुल मिलाकर आपके तीस से हज़ार के आसपास आपको इसमें सैलरी मिलने लग जाती है। तो ये भी आपके लिए बहुत ही अच्छी सैलरी होने वाली है इसके लिए भी। और बात करें यहाँ पे एज की क्वालिफिकेशन तो मैक्सिमम तीस साल मांगी गई है, मैक्सिमम एज आपकी काउंट की जाएगी दो तीन दो हज़ार बाईस के लिए और एज अठारह साल होनी चाहिए एक मिनिमम। अब अगर आप ये देखना चाहो कि तीस साल से ऊपर भी अगर आप यूआर के अलावा दूसरी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो जो आपको नॉर्मल जो रिजर्वेशन मिलता है वही रिजर्वेशन इसमें रहने वाला है। जैसे अगर आप बात करो तो यहाँ पर जो अपर एज लिमिट है पाँच ईयर का मिलने वाला है, जिसमें एस सी एस टी को मिलेगा, तीन साल का ओबीसी को मिलने वाला है और बाकी इसी हिसाब से आप दूसरों का भी देख सकते हो। जैसे अगर आप एक सर्विसमैन है तो उसमें भी आपको रिजर्वेशन मिलता है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि बाकी सारी डिटेल समझ ली, लेकिन इसको अप्लाई कैसे करना है, तो इसको अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपको ऑनलाइन इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले आपको ये N M D C site dot co dot in पर जाना है और यहाँ पे कैरियर वाले पेज पे क्लिक करना होगा। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर भी जो चीज़ रहने वाली है आपके लिए वो ये है कि आप फॉर्म कब से अप्लाई कर रख सकते हो, तो फॉर्म इसके ऑलरेडी शुरू हो गए हैं, दस फरवरी से आपके फॉर्म शुरू हो गए थे और आप दो मार्च तक इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब अगर बात करें आगे जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं सब कुछ आपको यहाँ पे बता दूंगा। बाकी आप फिर भी अगर आप देखना चाहते हो तो ये टेलीग्राम ज्वाइन करके भी ये आपको कंप्लीट इसका नोटिफिकेशन देख सकते हो। अब आपके बारी आएगी कि आपकी फीस कितनी रहने वाली है, तो यहाँ पर जो आपकी फीस रहने वाली है डेढ़ सौ रुपये फीस रहने वाली है, कुल मिला के आपके एक सौ पचास रुपये। तो वो आपको कैसे पे करने होंगे, ऑनलाइन पे करना होगा, क्रेडिट कार्ड से आप किसी से भी पे कर सकते हो। लेकिन अगर आप जैसे यूआर कैटेगरी से ओबीसी कैटेगरी के अलावा किसी से बिलोंग करते हो, जैसे एससी एसटी के अंदर आते हो, पीडब्ल्यूडी में आते हो, एक्स सर्विसमैन के अंदर आते हो, तो आपकी यहाँ पर फीस कुछ भी नहीं रहने वाली है, फीस आपकी जीरो हो जाएगी। तो ये भी आप जरूर ध्यान रखना, आप इस किसी भी कैटेगरी में आते हो तो आप भी सभी जरूर अप्लाई करना, बहुत ही अच्छी पोस्ट है ये। अब अगर बात करें आगे जो चीज़ें रहने वाली है यहाँ पर कि यहाँ पे क्लियर इन्होंने मेंशन किया है, अगर आपने एक बार फीस भर दी है तो उसके बाद में फीस रिफंड नहीं होने वाली है। जो कुछ आपको डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी उसमें अगर बात करें तो जो आपके सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट रहेगा वो रिसेंट पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ मांगी जाएगी। उसके बाद आपको टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास में, मिडिल क्लास का सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप फील्ड अटेंडेंट के लिए अप्लाई करते हो तो।
उसके बाद है अगला certificate in support qualification and experience. अगर आपने किसी एक सी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो जिसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है तो आपको एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा। अगर आप रिजर्वेशन लेना चाहते हो तो आपको जो भी आपका कास्ट का सर्टिफिकेट है वो भी साथ में मेंशन करना होगा। अगर आपके पास में डिसेबिलिटी है जैसे कुछ भी, तो उसका भी आपको अलग से सर्टिफिकेट लगाना होगा और आपके सिग्नेचर स्कैन चाहिए होंगे, स्कैन सिग्नेचर भी अपलोड करने हैं। ये तो आपको ऑलरेडी पता होगा, हर एक फॉर्म के अंदर सेम यही प्रोसेस होता है। अब अगर बात करें कि आपका सिलेक्शन कैसे होने वाला है, तो ये दो प्रोसेस के अंदर सिलेक्शन होगा, जिसमें जो पहला प्रोसेस रहने वाला है वो आपके नेम ऑफ पोस्ट यहाँ पर दे दिया गया है कि जैसे आप फील्ड अटेंडेंट के लिए अप्लाई करते हो तो फर्स्ट लेवल के अंदर आपके रिटन टेस्ट होगा और सेकंड लेवल के अंदर आपका क्या होगा, फिजिकल एबिलिटी टेस्ट होगा। यहाँ पर अगर फील्ड अटेंडेंट के लिए अप्लाई करते हो, फील्ड अटेंडेंट के लिए अलावा जो सात पोस्ट है उनमें से अगर आप किसी के लिए भी अप्लाई करते हो तो सबसे पहला जो प्रोसेस होगा आपका रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद में जो अगला होगा वो आपका ट्रेड टेस्ट होने वाला है। तो ये जरूर ध्यान रख लेना, जैसे फील्ड अटेंडेंट के लिए अप्लाई करोगे तो आपका फिजिकल टेस्ट होगा और अगर फील्ड के अटेंडेंट के अलावा बाकी किसी में भी करोगे तो जो आपका ट्रेड, जैसे कि आपसे एक्सपीरियंस जो मांगा गया था उससे रिलेटेड जो आपसे कुछ चीज़ें उसके अंदर पूछी जाएगी टेस्ट के अंदर। अगर जो भी और जो कुछ इंपॉर्टेंट है चलो वो भी देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर आपसे क्या क्या पेपर के अंदर पूछा जाएगा, तो पेपर के अंदर बात करें सबसे पहले आपसे जनरल नॉलेज के यहाँ पर सत्तर मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और न्यूमेरिकल एंड रीजनिंग एबिलिटी के आपसे तीस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद में जो पार्ट फर्स्ट है वापस सब्जेक्ट के सब्जेक्ट नॉलेज पूछा जाएगा आपसे तीस नंबर का और पार्ट सेकंड के अंदर आपसे जनरल नॉलेज और न्यूमेरिकल एबिलिटी वापस पचास और बीस नंबर की पूछी जाएगी। तो ये आपने क्लियर देख लिया होगा। बाकी और भी अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है तो आप हमें Instagram पे भी मैसेज करके पूछ सकते हो, टेलीग्राम पर भी मैसेज करके पूछ सकते हो और आपको टेलीग्राम ज्वाइन करोगे तो ये नोटिफिकेशन भी वहाँ पर ऑलरेडी मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखो आपसे ट्रेड टेस्ट के लिए आपको मिनिमम जो चालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए वो यूआर के अंदर आने चाहिए, सैंतीस परसेंट ओबीसी के लिए और तीस परसेंट है वो एस सी एस टी के लिए रहने वाले हैं। लेकिन ये जरूर ध्यान रख लेना, ये यहाँ पर मिनिमम मार्क्स है, ये आपके मैक्सिमम नहीं है। और फिर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह जो भी बाद में की चीज़ें कंडीशन है वो तो आपके जब आपका एग्जाम हो जाता है उसके बाद में उसके लिए एक अलग से स्पेसिफिक वीडियो बना देंगे। आज ये नई NMDC जो लिमिटेड की जो नई वैकेंसी आई हुई थी वो हमने आपके साथ में डिस्कस कर ली है। और भी जो कोई नई वैकेंसी के आप अपडेट पाना चाहते हो वो सबसे पहले पाना चाहते हो तो आप जरूर objective adda को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके जो भी आपके जैसे जो जनरल नॉलेज के जो क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग के जो क्वेश्चन आएंगे वो भी यहाँ पर आपकी तैयारी हो जाएगी, तो तब भी आप सब्सक्राइब करके रख सकते हो। और आपके डेली आठ बजे हमेशा लाइव क्लास आती है तो उसको भी जरूर ज्वाइन कर लेना। अब मिलते हैं नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ में।